jai shri Radhe दोस्तों, Kp Ki Vani चैनल में आपका स्वागत है। रोजाना राशिफल से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल Kp Ki Vani को जरूर Subscribe करें। अगर आपके जीवन में सेहत, रोजगार, कारोबार, परिवार, दाम्पत्य जीवन, प्रेम संबंध को लेकर प्रेम संबंध को लेकर कोई भी परेशानी है तो हमें मैसेज के जरिए जरूर बताएं, आपकी जरूर मदद की जाएगी। अगर आपको अपनी शादी के बारे में जानना है कि आपकी शादी कब और किससे होगी, कैसा रहेगा आपका जीवन साथी, शादी कितनी दूरी पर होगी, जल्दी शादी के लिए क्या करें, तो इसके लिए आप अपना नाम, शहर का नाम, जन्मदिन और जन्म समय बताएं, आपकी जरूर मदद की जाएगी। प्लीज अधूरी जानकारी ना दे, इससे आपको समय पर जानकारी नहीं मिल पाएगी। अगर आप अपने लव मैरिज को लेकर भविष्यवाणी पाना चाहते हैं तो अपना और अपने जीवन साथी का पूरा विवरण कमेंट बॉक्स में दे, हम आपको जल्द से जल्द पूरी जानकारी देने की कोशिश करेंगे। अगर रिप्लाई करने में देरी होती है तो आप निराश और हताश बिल्कुल ना हो, क्योंकि आपको जवाब जरूर दिया जाएगा। ज्योतिष से संबंधित सभी तरह के आपके सवाल का जवाब पूरी तरह से निःशुल्क दिया जाता है। आप अपने सवाल पूछने में जरा भी संशय ना रखें। यह सेवा पूरी तरह से युवाओं के लिए समर्पित है। हाँ, ऐसा हो सकता है कि आपको रिप्लाई करने में कुछ वक्त लग जाए, लेकिन आपको जवाब जरूर दिया जाएगा। जल्द आप लोगों को व्हाट्सएप नंबर भी दिया जाएगा ताकि आप Kp Ki Vani से जुड़ सके और केपी वाणी से रूबरू हो सके। आइए अब आज के video पर नजर डालते हैं। दोस्तों, शादी जीवन का सबसे महत्वपूर्ण पल होता है, जबकि उससे भी बड़ा जीवन साथी का मिलना होता है। ऐसे में किसी व्यक्ति के लिए थोड़ा मुश्किल जरूर हो जाता है कि उनका जीवन साथी कैसा रहेगा, उनका स्वभाव कैसा रहेगा। जीवन में एक बार ही शादी होती है, इसलिए हर किसी को शादी का निर्णय बहुत सोच समझ कर लेना चाहिए। ऐसा भी होता है कि कुछ लड़के और लड़कियां शादी से पूर्व ही एक दूसरे को जानते पहचानते हैं और उनसे ही शादी करना चाहते हैं, जिसे हम लव मैरिज कहते हैं। इसमें लड़का और लड़की एक दूसरे को अच्छे जानते पहचानते हैं। ऐसे में इन दोनों में अच्छे रिश्ते बनने के चांसेस अधिक होते हैं। हालांकि माता पिता की सहमति से शादी भी सही होती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन आधुनिक समय में लड़के और लड़कियां लव मैरिज को ज्यादा ही तवज्जो देते हैं। अगर आप भी किसी से प्यार करते हैं, उनसे शादी करना चाहते हैं और आप चिंतित हैं कि आपकी शादी हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी, तो आप Kp Ki Vani से संपर्क कर सकते हैं। आज का टॉपिक भी इसी विषय पर आधारित है कि आपकी शादी आने वाले वर्ष में लव मैरिज होगी या अरेंज मैरिज होगी। हालांकि यह गणना आपको जन्मतिथि के अनुसार से दी जाती है, इसमें बदलाव संभव है। यह बदलाव कुंडली के अनुसार से हो सकती है। हालांकि ज्योतिष गणना के आधार पर आपको यह सत्य और सटीक जानकारी दी जा रही है, इसमें कोई भी फेरबदल नहीं किया गया है। तो आइए जानते हैं जन्मतिथि के अनुसार से आने वाले वर्ष यानी कि 2021 में आपकी शादी लव मैरिज होगी अथवा अरेंज मैरिज होगी। अगर आपका जन्म 1 तारीख को हुआ है तो आपकी शादी लव मैरिज नहीं होगी, यानी कि आने वाले वर्ष में आपकी शादी अरेंज मैरिज हो सकती है। 2 तारीख को जन्म लेने वाले जातकों की शादी लव मैरिज होती है तो आने वाले वर्ष यानी कि 2021 में आपकी शादी लव मैरिज हो सकती है।
तीन तारीख को जन्म लेने वाले जातकों की शादी लव मैरिज की संभावना अधिक रहती है। तो अगर आप किसी से प्यार करते हैं और शादी करना चाहते हैं तो आपके लिए खुशखबरी है, आने वाले वर्ष में आपकी लव मैरिज हो जाएगी। चार तारीख को जन्म लेने वाले जातकों की एक से अधिक प्रेम संबंध होते हैं अथवा इनके प्रेम में गंभीरता नहीं होती है, जिस वजह से यह शादी पूरी तरह से सफल नहीं होता है। हालांकि ये लव मैरिज करने में सफल हो जाते हैं। तो यानी कि अगर आप किसी से प्यार करते हैं और आपका जन्म चार तारीख को हुआ है तो आप एक बार अपने शादी के बारे में जरूर विचार करें और माता पिता की सहमति से शादी करें तो यह आपके लिए बेहतर होगा। पांच तारीख को जन्म लेने वाले जातकों की शादी माता पिता की सहमति से होती है, यानी कि ये फिफ्टी फिफ्टी चांसेस में रहते हैं। इनके लव मैरिज भी हो सकती है और अरेंज मैरिज भी हो सकती है। छह तारीख को जन्म लेने वाले जातक एक से अधिक प्रेम करते हैं, इनके प्रेम जीवन में भी कभी न कभी गंभीरता नहीं आती है, इस वजह से शादी के बाद भी जीवन खुशनुमा नहीं रह सकता है। सात तारीख को जन्म लेने वाले लोग काफी संकोची होते हैं। तो अगर आपका जन्म सात तारीख को हुआ है और आने वाले वर्ष में आप शादी करने के सोच रहे हैं तो लव मैरिज की संभावना बहुत ही कम है, यानी कि अरेंज मैरिज ही आपकी शादी होगी। आठ तारीख वाले जन्म लेने वाले जातकों की शादी लव मैरिज ही होती है। ये सिंह राशि के जातकों की तरह होते हैं और लव मैरिज करने में ही विश्वास करते हैं। तो अगर आपका जन्म आठ तारीख को हुआ है तो आने वाले वर्ष में आपकी शादी लव मैरिज हो सकती है। नौ तारीख को जन्म लेने वाले जातकों की शादी माता पिता की सहमति से होती है, तो आप लव मैरिज के ऊपर ध्यान न दें, बल्कि अपने माता पिता की ही सहमति से शादी करें। दस तारीख को जन्म लेने वाले जातकों की शादी अरेंज मैरिज होती है, माता पिता की सहमति से शादी होती है। तो अगर आपका जन्म दस तारीख को है और आप लव मैरिज के बारे में सोच रहे हैं तो यह सोच बदल दें और माता पिता की सहमति से ही शादी करें। ग्यारह तारीख को जन्म लेने वाले जातक की शादी लव मैरिज होती है। बारह तारीख को जन्म लेने वाले जातकों की शादी लव मैरिज होती है। तेरह तारीख को जन्म लेने वाले की शादी लव मैरिज अरेंज मैरिज दोनों होती है। चौदह तारीख को भी जन्म लेने वाले जातकों की शादी लव और अरेंज दोनों होती है। हालांकि चौदह तारीख को जन्म लेने वाले जातक ज्यादा से ज्यादा अरेंज मैरिज ही शादी करते हैं। पंद्रह तारीख को जन्म लेने वाले जातक लव मैरिज अरेंज मैरिज दोनों शादी होती है। हालांकि लव मैरिज को छोड़ के अगर अरेंज मैरिज करें तो आपके जीवन में अधिक खुशी होगी। सोलह तारीख को जन्म लेने वाले जातक माता पिता की सहमति से शादी करते हैं और इनकी अरेंज मैरिज होती है। सत्रह तारीख को जन्म लेने वाले जातक की शादी लव मैरिज हो सकती है। अगर आप किसी को चाहते हैं और शादी करना चाहते हैं तो ऊपर वाला भी आपके साथ है, आप शादी के लिए हाँ कर सकते हैं। अठारह तारीख को जन्म लेने वाले जातकों की शादी माता पिता की सहमति से होती है और इनकी शादी अगर आप किसी से प्यार भी करते हैं तो माता पिता की सहमति से ही शादी होगी, यानी कि लव कम अरेंज हो सकती है। फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं आपके लिए। उन्नीस तारीख को जन्म लेने वाले जातकों की शादी लव मैरिज बिल्कुल नहीं होती है, अरेंज मैरिज शादी होती है। बीस तारीख को जन्म लेने वाले जातक की शादी लव मैरिज होती है। इक्कीस तारीख को जन्म लेने वाले की शादी लव मैरिज होती है, अरेंज मैरिज भी हो सकती है। आप अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो लव मैरिज की संभावना अधिक है। बाईस तारीख को जन्म लेने वाले जातक की शादी लव मैरिज हो सकती है। तेईस तारीख को जन्म लेने वाले जातक की शादी लव मैरिज नहीं होती है, बल्कि अरेंज मैरिज शादी होती है। चौबीस तारीख को जन्म लेने वाले जातकों की शादी लव मैरिज अरेंज मैरिज दोनों होती है। हालांकि अगर यह अरेंज मैरिज शादी करे तो इनके लिए बेहतर होता है, क्योंकि लव मैरिज में इनकी जीवन काफी नरकमय हो सकता है, यानी कि शादी के बाद झगड़े हो सकते हैं। पच्चीस तारीख को जन्म लेने वाले जातक अरेंज मैरिज ही शादी करते हैं और अरेंज मैरिज में विश्वास करते हैं।
अगर लव मैरिज करते हैं और अरेंज मैरिज करते हैं तो भी अपने पार्टनर को बेहद प्यार करते हैं। 26 तारीख को जन्म लेने वाले जातक लव मैरिज के लिए ही पैदा होते हैं, यानी कि इनकी शादी लव मैरिज ही होती है। 27 तारीख को जन्म लेने वाले लोग अरेंज मैरिज में ही विश्वास रखते हैं, ये किन्हीं कारणों से प्रेम विवाह नहीं कर पाते हैं। 28 तारीख को जन्म लेने वाले लोग अपने मन के विचारों को किसी के सामने नहीं दिखाना चाहते, चाहे कुछ भी हो। इसी कारण इस दिन जन्म लेने वालों की लव मैरिज नहीं होती है। 29 तारीख को जन्म लेने वाले लोग बहुत ही सोच समझ कर प्यार करते हैं, एक बार प्यार में पड़ने के बाद ही कभी पीछे नहीं हटते हैं, अतः इसकी शादी के योग लव मैरिज के अधिक है। 30 तारीख को जन्म लेने वाले लोग लव मैरिज में काफी भाग्यशाली होते हैं, ये अपने प्यार को पाने में सफल हो जाते हैं। 31 तारीख को जन्म लेने वाले लोग प्यार करते हैं लेकिन प्यार में विश्वास नहीं करते हैं, ये कभी भी किसी को लेकर गंभीर नहीं रहते हैं। इनके एक से अधिक प्रेम संबंध होते हैं, इसलिए इनकी शादी लव मैरिज बिल्कुल नहीं होती है। तो आने वाले वर्ष में आपकी शादी लव मैरिज की संभावना कम, अरेंज मैरिज की संभावना अधिक है, यानी कि अगर आप अरेंज मैरिज करते हैं तो आप खुशनुमा जिंदगी जी सकते हैं। दोस्तों, इस video में बताई गई जानकारी ज्योतिष पंचांग मान्यताओं और धर्म ग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज आपको सूचना पहुंचाना है। आप इसे सूचना हेतु ले। अगर आप इसके अतिरिक्त मानते अपनाते हैं और उपयोग करते हैं तो उससे पहले आप नजदीक के किसी ज्योतिष अथवा प्रकांड पंडित से सलाह लें और इसके बाद ही इसे अपनाएं। आप इसके लिए Kp ki Vani से भी संपर्क कर सकते हैं, आपको कुंडली देखकर पूरी जानकारी दी जाएगी। दोस्तों, ज्योतिष गणना के आधार पर आपको यह जानकारी दी गई थी, इसमें बदलाव संभव है। यह बदलाव तब संभव है जब आप कुंडली दिखाकर अपनी जानकारी पाते हैं। इस तरह के अन्य video देखने के लिए हमारे चैनल के डैशबोर्ड अथवा प्लेलिस्ट पर जाएं और अपनी राशि अनुसार video जरूर देखें। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी, लाइक, कमेंट और शेयर कर हमें जरूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। माता रानी की कृपा से आपके चेहरे पर हमेशा मुस्कान बनी रहे। आप सौ परिवार स्वस्थ एवं सुखी रहे। आप सभी के प्यार और स्नेह के लिए आप सबको हृदय से धन्यवाद करता हूं। आप लोग इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेता हूं कि जल्द एक नई video और एक नई जानकारी लेकर आपके समक्ष हाजिर रहूंगा। तब तक इस नाचीज को इजाजत दे। आप जहां भी रहे मस्त रहे, व्यस्त रहे, स्वस्थ रहे। नमस्कार, jai shri Radhe, जय श्री कृष्णा, जय माता दी दोस्त।